आज का क्विक सा नाश्ता खाकर तो आप इडली खाना भूल जाएँगे। आज हम नाश्ता बनाएँगे वो भी बहुत ही फटाफट से, जिसे आप रोज़ बनाकर खाना चाहेंगे। तो ये नाश्ता आज हम बना रहे हैं सूजी से। तो सबसे पहले आपको ले लेनी है एक कप सूजी। तो ये जो सूजी मैं ले रही हूँ ये 120 ग्राम है, यानी कि 120 ग्राम आधा कप सूजी यहाँ पर हमने ले लिया है। एक बाउल ले लेना है। यहाँ पर जो मैंने सूजी ली है ये महीन वाली सूजी है। आप यहाँ पर महीन मोटी कुछ भी सूजी ले सकते हैं। इसके साथ हम आधा कप यहाँ पर ले लेंगे दही। दही आपका अगर खट्टा होगा तो रिज़ल्ट और भी अच्छे मिलेंगे, अगर नहीं है तो आप नॉर्मल दही भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। दही डालने के बाद आपको यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी आपको यहाँ पर जितना आपने सूजी ली है उतना ही पानी यहाँ पर आपको ले लेना है। थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पर हम पानी डालेंगे। अगर हमको पानी कम लगेगा तो हम इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करना शुरू कर देंगे। सूजी जो होती है वो थोड़ा सा पानी पीती है, यानी कि पानी को ऑब्जर्व करती है, इसलिए अगर आप इसे बना के पाँच से दस मिनट का रेस्ट देंगे तो ये सूजी अपनी असली कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। जैसी कंसिस्टेंसी हमको चाहिए है वैसी कंसिस्टेंसी हमको मिल जाएगी। तो देखिए आधा कप पानी हमने इसमें और डाल दिया है। तो टोटली जितनी सूजी ली थी उतना ही पानी मैंने इसमें डालकर अब इसे अच्छे से एक मिनट तक हम बीट कर लेंगे। बचा हुआ पानी भी इसी में हमने डाल दिया है और फिर से हम इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो दो मिनट तक आप इस बैटर को अच्छे से मिक्स करें और ये बैटर हमको पतला नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं किस तरह की कंसिस्टेंसी यहाँ पर मैंने रखी है इस बैटर की। अब इस बैटर को कवर करेंगे दस मिनट तक, तो आप इस बैटर को छोड़ दें। टाइम नहीं है तो आप इसे पाँच मिनट के लिए भी छोड़ सकते हैं। आप थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेते हैं नेक्स्ट हमें recipe में जो चीज़ें चाहिए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये recipe पसंद आती है तो नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करके आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। अपना फीडबैक भी दें कि आप किस सिटी से मेरी ये वीडियो देख रहे हो, बताना बिल्कुल भी ना भूलें कमेंट बॉक्स में। मैं आपके मैसेजेस का वेट करूँगी।
तो देखिए यहाँ पर एक मीडियम साइज का प्याज बारीक काट लिया है। अब इसके साथ यहाँ पर मैं दो से तीन हरी मिर्च को भी बारीक काट लूँगी। हरी मिर्च का जो स्वाद है ना वो इस recipe में बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर डालें। बारीक बारीक आप इसे काट लें। तो देखिए दो हरी मिर्च बारीक बारीक हमने काट के अलग कर लिया है। अब इसके बाद हम ले लेंगे हरा धनिया। तो धनिया आपको नीचे का लेना है, जो इसकी पत्तियां होती है ना वही आपको चाहिए इसमें। ऊपर का आप हटा के किसी और recipe में यूज कर सकते हैं। बारीक बारीक आपको यहाँ पर धनिया पत्ता काट लेना है। अब इसे भी काट के हम रख लेंगे साइड पे। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे सबसे पहले आपको एक पैन रख लेना है और इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब ऑयल। तो ऑयल यहाँ पर मैं डाल रही हूँ रिफाइंड, आप कोई भी अपनी पसंद का ऑयल यूज कर सकते हो। थोड़ा सा जीरा डाल रहे हैं हम इसमें, जीरा जैसे ही चिटकेगा इसमें हम हींग ऐड कर देंगे। हींग का स्वाद बहुत अच्छा आता है, आप डालें ज़रूर। अब बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी हम इसी में ऐड कर देंगे। इसके साथ ही करी लीव्स ऐड कर रही हूँ पाँच से छः। अब इन सारी चीज़ों को हम दो मिनट तक सौटे करेंगे, जिससे करी लीव्स अच्छे से भुन जाएँगे तो ये क्रैकल सा होने लगेगा। अब इसी में हम ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ प्याज जो हमने चॉप करके रखा था। अब इन सारी चीज़ों को हम एक मिनट तक भुनेंगे। प्याज का कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है। अब देखिए दो आलूओं को मैंने मैश करके रखा हुआ था, उबले हुए आलू हैं ये। इन्हें मैश करके हम सिंपली इसी में ऐड कर देंगे। हम यहाँ पर इसका एक बहुत ही चटपटा सा और तीखा सा मसाला प्रिपेयर कर रहे हैं इस recipe के लिए, जो कि इस recipe को बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देगी। थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे हम, इससे कलर बहुत अच्छा आता है और फ्लेवर भी काफ़ी इनहेंस हो जाता है। हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ आधा छोटी चम्मच, आधा छोटी चम्मच ही इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे और आधा छोटी चम्मच ही इसमें कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पर क्यूमिन सीड्स का पाउडर ऐड किया है, चाट मसाला भी ऐड किया है और नमक लास्ट में ऐड कर देंगे हम इसमें। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मसालों को आप आलू के साथ एक से दो मिनट तक भूनने से क्या होगा, मसाले आपस में अच्छे से मिक्स भी हो जाएँगे और ये स्पाइसेस भी अच्छे से भुन जाएँगे आलू के साथ। तो धीमी आंच पे आपको इसे बहुत अच्छे से भून लेना है। अभी देखेंगे आप अच्छे से जब इसे मिक्स करेंगे तो सारे आलू पर अच्छे से जो मसाला हमने डाला है ये लग जाएगा। देखिए बहुत अच्छे से भुन चुका है आलू। अब इसमें हम ऐड करेंगे धनिया और धनिया डालकर हम इससे फिनिश करेंगे। एक बार अच्छे से धनिया डालकर मिक्स करने के बाद आपको यहाँ पर गैस की फ्लेम को कर देना है ऑफ और हमारी ये चटपटी सी फिलिंग बनके तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, फिलिंग बनके रेडी, इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और बिना स्किप किए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। एक नई सी recipe आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। यहाँ पर पानी हम एक बर्तन में रख देंगे बॉयल होने के लिए, तब तक हम बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो देखिए आलू का मसाला यहाँ पर ठंडा हो चुका है, हल्का सा गर्म है जितना कि मेरे हाथ इसे छू सके। अब देखिए इससे हम एक बड़ा सा बाउल बनाएँगे। ये देखिए आपको इसका बड़ा सा पोर्शन कट कर लेना है, इस तरह से फ्लैट करके आपको इसे कबाब का शेप दे लेना है, पतला नहीं करना है आपको, इस तरह से मोटा सा बना लेना है। इसी तरह से हम बाकी बचे हुए आलू का भी बना लेंगे, इस तरह सा शेप दे लेंगे। आपको इसे कोई और सा शेप नहीं देना है, जैसा शेप मैं दे रही हूँ ना, बस इसी तरह से आपको इसे बना लेना है। तो फ्रेंड्स आपको मेरे चैनल पर काफी सारे breakfast की recipes मिल जाएँगी जिसे आप डेली बना सकते हो और आपको सोचने की भी जरूरत नहीं है कि आज क्या बनाया जाए, कल क्या बनाया जाए। तो फटाफट से जाइए और चैनल पर चेक कीजिए कि आपके लिए कौन सी recipe बेनिफिशियल है। देखिए यहाँ पर हमारी बैटर को रेस्ट करते हुए टेन मिनट्स का टाइम हो चुका है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी हमने इसमें सॉल्ट ऐड नहीं किया था तो अब हम इसमें सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। आधा छोटी चम्मच सॉल्ट डालकर भी हम अच्छे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ ऐसा स्पेशल सा इंग्रेडिएंट जिससे हमारा जो नाश्ता है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़िया बनेगा। उससे पहले देखिए जिसने चीज़ में हम नाश्ता बना रहे हैं उन्हें हम यहाँ पर प्रिपेयर कर लेते हैं। तो आज हम इसे बना रहे हैं घर के ही ग्लास में।
आपको इसके लिए किसी मोल्ड की ज़रूरत नहीं है, बाहर से कुछ नहीं लाना है, बस घर के ही सिंपली से आपको यहाँ पर ग्लासलेस ले लेने हैं। तो स्टील के ग्लास आप इसके लिए ले लीजिए और हल्का सा ऑयल लगाकर आप इसे ब्रश कर लें। ऑयल लगाने से क्या होगा कि जब आप इसे बनाएँगे तो ये डिमोल्ड करने में बहुत आसानी हो जाती है। अब हम इसमें डालेंगे एक स्पेशल सी चीज़ जो है इनो। इनो डालने से हमारा नाश्ता बहुत हल्का फुल्का बनेगा और खाने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने कितना इनो लिया है, आपको इतना ही इनो ले लेना है, आधा छोटी चम्मच के करीब। और इसे एक्टिवेट करने के लिए ऊपर से हमने पानी डाल दिया है। अब इसे आपको अच्छे से कर लेना है मिक्स। देखेंगे आप बैटर आपका जो है ना बहुत ही लाइट हो जाएगा इनो डालने के बाद। अगर इनो नहीं है आप इसकी जगह पे बेकिंग सोडे का यूज भी कर सकते हो। अब देखिए एक चम्मच ले लेना है और आपको अब इन ग्लासेस को फिल करना है। तो पहले आप इसे दो से तीन चम्मच इसमें ऐड करें इस बैटर को, और ऐड करने के बाद आप इसमें वही आलू का जो मसाला आपने प्रिपेयर किया था ना, ये बीच में इस तरह से रख दें। उसके ऊपर से आप फिर से इस बैटर को ऐड करें। ये देखिए, बस आपको यही करना है, बीच में इसको रखकर इसे फिल कर देना है। और फ्रेंड्स आप इसको पूरा फिल ना करें क्योंकि ये थोड़ा सा ऊपर भी आएगा, फूलेगा ना जब तो ये ऊपर आएगा, तो आप इसे थोड़ा सा खाली रखें, जिससे आपका जो ये बैटर है बाहर बिल्कुल नहीं आएगा, गिरेगा नहीं पकाते समय। तो देखिए दोनों के दोनों हमने ग्लासेस को फिल कर लिया है इस तरह से, और आप देख सकते हैं, ये देखिए। अब चलते हैं गैस की तरफ। हमारा जो पानी है ये बॉईल हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को थोड़ा सा कम कर देंगे। उसके बाद हम इन ग्लासेस को इसके अंदर अच्छे से रख देंगे। ये देखिए पानी आपका गर्म होना चाहिए, बॉइल्ड वाटर एकदम होना चाहिए। अब इनको कवर करके आपको 15 से 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, ये देखिए, और आप देख सकते हैं हमारा ये जो नाश्ता है ये बढ़िया सा बन के रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स अगर आपको इसे चेक करना है तो आप एक नाइफ को इसमें डालकर देख सकते हैं। अगर अंदर से कच्चा होगा तो आपका नाइफ थोड़ा सा गीला निकलेगा और अदरवाइज ये बिल्कुल ड्राई निकलेगा अगर ये पक चुका होगा। तो देखिए कितनी आसानी से मैंने इसे डीमोल्ड कर लिया है। हमने ऑयल लगाया था ना, बस आपको इसे पूरी तरह से ठंडा करना है। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो नरम नरम नाश्ते को आप इस तरह से डीमोल्ड कर दें। और आप देखें स्पॉन्ज देखिए आप इसका कितना ज्यादा सॉफ्ट है। अब इसे हम कर लेंगे कट। तो कट करने के लिए आप किसी तेज धार वाली नाइफ का ही यूज कीजिएगा, तभी आपका ये बहुत अच्छे से कटेगा। अगर आपकी नाइफ में धार नहीं है तो आप इसे तोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से मैं पतले पतले से स्लाइसेस में इसे कट कर रही हूँ। तो ये देखिए बिना तेल का कैसा लग रहा है आपको ये नाश्ता। मैंने इसमें बिल्कुल भी ऑयल यूज नहीं किया है।
बिल्कुल लेस ऑयल का नाश्ता है, आप इसे डेली बना के खाएं, जितना मन चाहे खाएं, आपको ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। और हमने इसे बनाया है सूजी से, जो कि बहुत हेल्दी होती है। तो फ्रेंड्स देखिए सारे के सारे पीसेस हमने कट कर लिए हैं। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे और देखिए कितने ज़्यादा देखने में ये कितने खूबसूरत से लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स recipe कैसी लगी है मुझे कमेंट में बताना ना भूलिएगा। और देखिए हाथों से मैं इसे प्रेस कर रही हूँ तो कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये नाश्ता। खाए, खाने में ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट था। हमने इसकी जो फिलिंग बनाई थी ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी थी, ऊपर से सॉफ्ट सॉफ्ट, अंदर से एकदम जूसी सा बहुत टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।